जी सभी बच्चे फटाफट से लाइव आ जाएंगे फिर हमारा सेशन हम स्टार्ट करते हैं तो देखिए बच्चो अभी हमने कितने चप्टर कर ली हैं हमने कम से कम 5-6 चप्टर को कवर कर लिया है टोटली हमने उन कोशन्स के डिटेल्स भी पड़ी है जहां जितना important था हमारे exam के according तो हमने वो सब कर लिया तो आप बच्चो बच्चता है हमारा बहुत सारे topics रहते हैं जो important person जहां से पूछा जाता है आज से हम अपना नया चप्टर स्टार्ट कर रहे हैं बच्चो तो हमारा नया चप्टर है reproduction in organisms reproduction in organisms हम चप्टर को स्टार्ट करते हैं हम नया चप्टर स्टार्ट करें reproduction of organisms तो बच्चो सभी बच्चे मेरे को फटाफट से ये बताएंगे कि आपने जो पहले के जो चप्टर किये हैं मतलब पहले के टॉपिक किये हैं तो उसमें से किसी भी कॉश्चन मतलब किसी भी टॉपिक में किसी बच्चे को कोई प्रकार का doubt लग रहा हो तो सभी बच्चे बताएंगे comment करके doubt वैसे नहीं आना चाहिए तो हम बच्चो नया टॉपिक है आज का हमारा स्टार्ट कर रही है reproduction and organism तो सभी बच्चे बता देंगे मेरे को कि reproduction होता क्या है जल्दी से जल्दी बताएंगे कि reproduction होता क्या है जल्दी comment करेंगे बच्चे किस-किस बच्चे को पता है फटावट से मेरे को सभी बच्चे बता देंगे जल्दी करो मैं comments देख रही हूँ और बच्चो मैं comments के reply नहीं कर पाती कई बार ध्यान नहीं होता तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप जो question पूछ रही हो हम नहीं बताएंगे कोई भी question पूछो आप ठीक है आपका हग है ये तो comment करो साथ में तो आपको reply भी दिया जाएगा अगर live class में हम नहीं बोल पाते हैं तो आपको class के बाद भी आपके doubt है न वो clear कर दिये जाएंगे ठीक है तो आज से हमारा नया topic है reproduction organism इसको हम start कर रहे हैं सभी बच्चों से ये request है की session को share कर देंगे फटाफट से चलिए हम start करते हैं चलिए आज का हमारा first question है screen पे तो देखिए बच्चों बता देंगे मेरे को किस किस बच्चे को कितने question आते हैं ठीक है देखिए तो हमने बोला reproduction reproduction क्या होता है reproduction दो प्रकार का है asexual पढ़ेंगे हम और sexual पढ़ेंगे लेकिन हम organisms में पढ़ रहे हैं plants में पढ़ेंगे flowers में पढ़ेंगे humans में पढ़ेंगे तो इसके ना तीन चेप्टर बनेंगे आपके ठीक है तो first होगा reproduction in organisms आज बात करेंगे हम बैक्टिरिया पे और plants का भी ले लेंगे portion, animals का भी portion ले लेंगे लेकिन जो हमारे next lecture आएंगे वो flowers पे आएंगे और कौन से आएंगे और आएंगे humans पे जो सबसे ज़्यादा important portion है वो आज का है क्योंकि आज का जो session है बच्चों इनी में से कहीं ना कहीं आपसे question पूछे जाते हैं जब reproduction का topic आता है हर बच्चा सोचता है कि मैं इसको अच्चे से समझू देखिए यहाँ पे मैं सबसे पहले एक बात बता देती हूँ कि जो अभी topic चलेगा तो कोई भी बच्चा गलत comment नहीं करेगा ठीक है क्योंकि मैंने देखा है आप मतलब पता नहीं कहां से कि सोच के हो अभी भी कि आप इन सब चीजों को पढ़ते हो इन आपको शरम आती है मैंने सब चीज नोटिस की है तो मुझे लगता है कहीं न कहीं आप ऐसा सोचते हो कि भई देखो इस topic को हम कैसे पढ़ेंगे है ना ये क्या जरूरी है तो बचों आप सब जानते हो आज कल हर चीज़े जरूरी है पता है ये सब आपको तो इस topic को जब हम पढ़ेंगे तो आप से ये request जरूर है कोई भी बच्चा गलत comment नहीं करेगा वरना आपको block कर दिया चाएगा ठीक है क्योंकि जब भी ये topic हम पढ़ाते हैं start करते हैं तो बच्चे ऐसे comment करते हैं जो उनको नहीं करने चाहिए और जो student है जो पढ़ने वाला बच्चा है वो तो खास कर ऐसे comment कभी करता ही नहीं है तो आप से भी request है वो किस से सम्मंदित है एसेक्सवल यानि एलिंगिक जनन जो होता है किस से सम्मंदित है देखिए बच्चो आप सब ने पढ़ रखाऊगा reproduction क्या होता एसेक्सवल क्या है अब हम बिल्कुल basic से ही पढ़ रहे हैं आप ये माँ सोचना कि मैं एकदम से इतना ज़्यादा high level करवा रहे हूं ठीक है आप सब जानते और reproduction कैसे होता क्या होता है question के according हम उसको भी पढ़ लेंगे cover कर लेंगे ठीक है तो first question हम से पूस्टा है एसेक्सवल ये प्रडॉक्शन is related to amphimixes, budding, vegetative, propagation and both, B और C तो देखी बच्चो जो amphimixes होता है इसका मतलब होता है both मतलब आपको जो word दिख रहा है amphi, क्या word दिख रहा है amphi amphi दिख रहा है बच्चो इसका मतलब होता है both both का मतलब इसमें क्या होगा इसमें female भी होगा और male भी होगा है ना इसमें क्या होगा मेल भी होगा आपका और प्लस फीमेल भी होगा तो इसका मतलब जहां पर ये दोनों आपको मिल रहे हैं मेल और फीमेल इसका मतलब क्या हुआ ये सेक्सले प्रडक्शन है क्या है ये ये एक सेक्सले प्रडक्शन है बच्चो ये एक sexual reproduction है लेकिन हमसे पूछा क्या गया है हमसे पूछा गया है कि A-lingic Genon यानि A-sexual reproduction इनमें किसमे होता है तो budding, vegetative, propagation तो आप सब जानते हैं कि emphimixis का तो मैंने बता दिया आपको कि emphimixis तो बच्चो होगा sexual reproduction यानि sexual reproduction का ही second name होता है emphimixis, emphimixis का मतलब बहुत इसके अंदर दोनों मिलेंगे आपको male भी और female भी ठीक है, तो देखिए अब आपका answer पूछा गया है budding और vegetative propagation तो ये आप सब जानते हैं कि जब A-sexual reproduction होता है A-lingic pregnant होता है तो उसके अंदर budding भी होगा और vegetative propagation भी होगा ये मतलब किस में होगा ये plants में होगा ठीक है ये किस में होगा plants में होगा तो बच्चों हमारा answer क्या होगा इसमें option number D यानि दोनों correct होंगे B और C ठीक है तो फटा-फट से इसको no down कीजिए फिर बढ़ेंगे next question की तरफ देखे अब आपको मैं एक picture दिखा रही हूँ आपको picture दिखाई दे रही है I think है ना picture में क्या दिख रहा है ये दिख रहा है आपको amoeba किस की picture है ये amoeba आपको amoeba की picture दिख रही है ठीक है ये आपको नजर आ रहा होगा nucleus ये आपको nucleus दिख रहा है इसके अंदर क्या है cytoplasm है तो amoeba में बच्चो क्या होता है इसमें होता है asexual production क्या होता है asexual production और ये कौन सा गरता है इसमें होती है binary fission क्या होती है मैं यहाँ पे लिख रही हूँ binary fission इसमें क्या होती है binary fission कैसे होती है बच्चों देखिए आपको amoeba दिख रहा होगा structure अच्छे से तो ये जो amoeba है ये सबसे पहले क्या करेगा अपनी cell का size बढ़ाएगा तो इसके अंदर क्या है cytoplasm भी बढ़ जाएगा और nucleus भी बढ़ेगा इस से आपको अच्छे से visible दिख रही है next picture में तो देखिए इतनी बड़ी होगी हमारे cell और इसके अंदर का nucleus और उसके बाद ये धीरे-धीरे करके divide कर जाते है मतलब binary fission कर जाती है मतलब amoeba क्या होता है amoeba कभी नहीं मरता amoeba क्यों नहीं मरता क्योंकि वो unicellular होता है मतलब उसके पास single egg cell होती है इसलिए वो कभी भी नहीं मरता वो क्या करता है अपनी जो body होती है उसको क्या कर देता है दो भागों में बाढ़ देता है मतलब क्या होगा parent body से new daughter cells बन जाती है तो आपको ये दिख रहा होगा क्या बन रही है ये daughter cells है ना फटावटस इसको भी not down कीजे फिर बढ़ेंगे next question की तरफ ठीक है देखिए आपको एक और example दिख रहा है ये आपको parent दिख रहा होगा ठीक है parent दिखाई दे रहा अपको parent दिखाई दे रहा है ठीक है अब ये भी क्या है ये भी एक asexual का माध्य में कैसे है बच्चो देखिए आपको एक cell दिख रही है ये धीरे से उपर एक जो आपको दिखाई दे रहा है इसको बोलेंगे हम bird क्या बोलेंगे bird bird ठीक है और अगर आपसे ये पूछा जाता है तो इस amoeba में होता है अगर आपसे पूछा जाता है तो इसके अंदर bird अपसेंट होता है मतलब इसके अंदर bird नहीं बनता अपसेंट आपको कहीं पे भी नजरा रहा है इसमें आपको ये एक cell दिख रही थी इसमें आपको कहीं से भी ऐसा दिख रहे है कि ये एक amoeba है ऐसा amoeba इसके अंदर ये nucleus है तो इसमें आपको ऐसा लग रहा है कि अलग से ये कुछ बना है अलग से बनता है वो bird होता है ठीक है तो आपको क्या ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर bird है तो इसका मदलब क्या होगा बच्चो, इसमें बड अपसेंट होगा, इसमें बड नहीं बनेगा है ना, इसमें बड नहीं बनेगा, ठीक है, देखिए, अब हमें next example दिखा रखा है, कि एक आपको cell दिखाई दे रही है, इसके अंदर nucleus है, और एक ये है parent body, तो amoeba में क्या होत parent body मिलती ही नहीं है, मदलब जो वो divide होके, दो डोटर सेल सोरी बना देती है, तो इसका मदलब क्या है, कि parent body इसमें तो खतम हो जाती है, दिखाई नहीं देती, लेकिन next जो example है, nucleus दिखा रखा है, parent body है, अब इसमें क्या होगा बच्चो, इसमें मिलेगा आपको bird, यहाँ ध next बनेगा, यह ऐसे करके, ठीक है, इसमें आपको यहाँ पर nucleus नजर आएगा, और यह आपको जो छोटे वाला bird दिख रहा था, यह वाला वो आपको अलग से नजर आएगा, इसके अंदर भी nucleus होगा, ठीक है, तो क्या हुआ, यह तो आपका daughter cell बन गया और यह parent body है, तो इसका मलब क्या हुआ, कि जो हमारा next example था, उसके अंदर bird बन रहा है, लेकिन parent body हो degenerate नहीं हो रही, मतलब वो खतम नहीं हो रही, वो उसके अंदर अभी भी है, फटाफट से इसको no down करेंगे, फिर बढ़ेंगे हम next question की तरफ, चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ, देखे, अब हमारा next question क्या पूछता है हमसे, हमारा next question कहता है, during which of the following types, मतलब निमनिक्त में से किस प्रकार के reproduction to the fully matured, teeny individual, teeny मतलब छोटे, detach from the parent body and become new independent individuals, देखे बच्चों, अभी अभी आपने पिछले examples में किया था, इस question को आपने पिछले example में किया था, कोई भी बच्चा अगर भड़े ध्यान से questions को सुन रहा है, पढ़ रहा है, तो इस question का answer वो easily बता सकता है, कैसे बता सकता है, देखे, इसमें पूछा गया है कि निमनिक्त में से किस प्रकार के प्रजनन यानि reproduction के दोरान, पूरी तरह से परिपक होकर छोटे मूल व्यक्ति सरी से अलग हो जाते हैं, और अपने क्या है, स्वतंत्र व्यक्ति बन जाते हैं, मतलब ये देखे, आपको ये दिखाई दे रहा है, आप इसको अच्छे से देखे, एक मिनट पर पाने पी लेती हूँ, फटा फट से, देखिए, हम करते हैं, हमने ये कुशन क्या था, इस कुशन को देखे, इस को, सोरी, एक्जामपल को देखे, आप बता सकते हूँ, सोरी बचो आप तोड़ी तब ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी आपका लोस नहीं होना चाहिए, हम कॉसिस कर रहे हैं, कि हमारे जो लेक्चर्स है कंप्लीट हो, और जो हमारे टोपिक्स हैं, वो कावर हूँ, अब जैसे काफी पच्चे हमसे पूसते हैं, कि मैडम हमें न साइन्स का सलेबस नहीं पता, और काफी पूशते हैं कि मतलब हमें लगता ही नहीं कि हमसे science हो जाएगी ऐसे बहुत सारे हैं, मेरे पास message आते हैं, मैं नाम नहीं लहूंगी हाँ पे ऐसे अच्छा नहीं लगता, लेकिन बहुत सारे बच्चों का ये दिक्कत रहती है तो देखिए बच्चो आपको free में provide करवाई जा रही है अच्छी classes आपको totally syllabus करवा रही हम ऐसा नहीं है कि हमने 2 classes डाल दी तो आगे नहीं करवाएंगे ऐसा नहीं है बच्चो देखिए किसे region की वज़े से हम कई पर class upload नहीं कर पाती लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमने वो बीच में छोड़ दिया नहीं बच्चो आपको biology का जो syllabus है वो मैं surely हूँ कि वो आपको हमारे channel पे free of cost एकदम free में करवाया जाएगा ठीक है किसी भी बच्चे को ऐसा नहीं लगेगा कि मैडम ने दो दिन class ली और फिर हमें छोड़ दिया है सही ऐसा नहीं होगा बच्चो प्रॉपर notes बनाओ आप अपने और अगर आपको दिक्कतारी है किसी प्रकार की किसी question में लेके तो आप मुझे बायो विज्ञान पे message करें इंस्टाग्राम मेरी ID है वहाँ पे आप मुझे message करें ठीक है तो बच्चो हम questions कर रहे थे कि हम से पूछा गया था कि निवनिक्त में से किस प्रकार के प्रजनन के दोरान पूरी तरह से परिपक छोटे व्यक्ती मौल सरी से अलग हो जाते है इसमें क्या कहना चाहरा है देखिए इसमें ये एक parent body है ठीक है क्या है ये एक parent body है आपकी इसमें से ये एक आपकी parent body है ठीक है तो next इसके अंदर ये हैपका nucleus है ग्या है ये झूकलियस ठीक है और इसके अंदर क्या है? sintroplasmatic है तो ये जो parent body है इसके उपर अलग से क्या बन जाज़ा प मतलब इसमें क्या हो री है? ये ये bud बन रहा है बच्चो ये आपका एक bud बन रहा है तो मतलब क्या है? क्या हो रही है? Outgrowth Outgrowth का मतलब वृधी होता है न Out का मतलब बहार यानि Cell के बहार की तरफ एक growth हो रही है एक वृधी हो रही है जिसको हम बोलेंगे Bud क्या बोलेंगे Bud तो हम से इस question में पूछा गया है कि किसी भी parent body से जब कोई Bud बनता है Outgrowth होती है तो वो धीरे धीरे करके अलग हो जाएगी ये अलग हो गया और ये आपका अलग आ गया ये आपकी parent वाली body थी कौन सी थी parent body थी और ये आपके daughter cell आगी बतलब जो बनी है वो daughter cell आगी तो हम से यही सिर्फ पूछा गया है कि जो इस प्रकार का process होता है बच्चो वो किस में होता है उस process को हम क्या बोलते हैं देखे आपको simply तरीका बतारी हूँ याद रखने का आपने ये देख लिया ये क्या है bud ठीक है इसी को ध्यान में रखके हम question को solve करेंगे multiple fission fission budding and regeneration regeneration मतलब ये सारे जो type होते हैं ये सारे type है asexual reproduction की है बच्चो लेकिन ये vary करते हैं कि किसी में किस प्रकार की हो रही जैसे amoeba क्या करता है binary fission करता है hydra क्या करेगा अलग प्रकार की asexual reproduction करेगा और menduk करेंगे मचली करेगी मतलब जो आपके animals है plants है all organisms है वो different different type की reproduction करेंगे तो इसी प्रकार से हर अलग अलग अरिगनिजम अलग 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 प्रकार की प्रिजनन करते हैं तो हमसे जो प्रिजनन यहां पे पूछी गई है उसका नाम क्या होगा बच्चो उसका नाम होगा budding देखिए अब यहां क्या था outgrowth हो रही थी cell पे यानि bud बन रहा था तो क्या answer होगा इसका budding क्या बन रहा है bud बन रहा है ठीक है देखिए आपको एक picture में दिखाती हूँ देखिए आपको यह parent cell दिखाई दे रहा है parent cell है ना आपको parent cell दिखाई दे रहा है तो जो parent cell दिखाई दे रहा है जैसे बच्चो उसमें बड़ बन रहा था मैंने बताया था एक्जम्पल किसका है ये हाइडरा है क्या है ये हाइडरा है हाइडरा क्या करता है बड़िंग करता है बच्चो एक्जम्पल है देखी जो हम आज पढ़ रहें न रिप्रड़क्शन इन और्गेनिजम्पल ये बच्चो आपके इसमें क्या पूछ जाते है इसमें कोई थियोरी का पूर्शन या था आपका कभी आप ऐसा सोच रहे हो कि हमसे तो इतनी थियोरी पूछ लेंगे भई हम तो कैसे बताएंगे इसमें सिर्फ आप से पूछ जाते है एक्जामपल्स क्या पूछ जाते है एक्जामपल्स पूछ जाते है ठीक है तो देखिए हाइडरा है ये एक आपके पैरेंट बोडी है तो इसमें क्या है आउटर ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है ये देखिए आपको शायद अब वीज देखिए आपको क्या दिख रहा है इसमें पैरेंट बोडी है उसमें आपको एक आउट ग्रोथ दिखाई दे रही है क्या दिखाई दे रही है आउट ग्रोथ आउट ग्रोथ यानि आपको एक बड़ बंता दिखाई दे रहा है धीरे धीरे करके ये बड़ कुछ ऐसा दिखाई देता है ये तो है आपकी पैरेंट बोड़ी ठीक है और ये आपका बड़ है तो देखी बच्चो जब तक ये इसके साथ चिपका हुआ अटेच है यानि इससे अलग नहीं हो रहा इससे डीजनरेट नहीं कर रहा तब तक हम इसको बड़ बोलेंगे लेकिन क्या करता है ये उसके बाद अलग से बन जाता है ठीक है इस परकार कुछ ठीक है इस परकार से कुछ अलग बन जाता है तो ये तो हमारी parent वाली body होगी कौन सी होगी? ये तो हमारी parent वाली body होगी और ये क्या बन जाता है? new बन जाता है, है ना? इसमें new बन जाता है तो इसका मतलब क्या है? अपने इतने question के, दोई की ए question लेकिन दोई में भी कितने सारी बाते सीख लिए जैसे amoeba में क्या था? amoeba में out growth जो हो रही थी वो absent थी, है ना? लेकिन इसके अंदर present है समझ में आ रहा है, ये छोटी-छोटी जो बाते हैं ना वच्चो, यही आपसे question में पूछी जाती है, मतलब exam में पूछी जाती है, इनी बातों को आपको याद रखना है, तो बस आपसे यही request है, कि अच्छे से समझे आप, जो भी आपको मतलब पूछना चाहते हो, समझना चाहरे हो देखिए, आप यह सोच रहे हो कि online education का कोई फाइदा नहीं है कास हम center में पढ़ते हैं ना, बहुत सारे में, सोरी, offline में एक सबसे बड़ा फाइदा यह होता है कि बचे teacher से direct contact कर सकते हैं, मतलब कुछ पूछना हो, तो directly पूछ सकते हैं लेकिन offline में मतलब online में क्या होता है online में यह होता है, आप comment कर रहे हो by chance हम से skip हो जाते हैं हम नहीं बता पाते तो आप सायद ही है, सोसते हो कि मैडम तो हमें ignore कर रही है है ना, मतलब हमारे answer नहीं बता रही लेकिन आप इस तरिक की जो गलत फहमी भरी रहती है आपके दिमाग में, उनको दूर कर लीजिए मतलब हापको सब समझ में आएगा यह हम मतलब बोलते हैं, क्योंकि हम मतलब कोजिस इतनी कर रहे हैं बच्चो कोई परकार का doubt ना रहे कोई बच्चा हमसे question पूछे by chance class में नहीं बोल पाते तो class के बाद भी हम बता देंगे उसको ठीक है, कोजिस हमारी पूरी यही रहती है, फटा-फट से no down करेंगे, फिर बढ़ेंगे next question के तरफ ठीक है चलिए, बढ़ते हैं, इस question को अच्छे से पढ़ लो पहले ठीक है, अब आपको दिखाई दे रहा है यह क्या दिखाई दे रहा है, यह क्या दिखाई दे आपको parent body है, है न, यह आपकी है parent body, देखिए, हम क्या पढ़ रहे है budding, यह किसका भाग होता है asexual reproduction का यह यह asexual reproduction है, ठीक है, देखिए आपको क्या दिखाई रहा है, यह hydra क्या है, किसका example है, यह hydra hydra में क्या होती है, budding होती है, याद रखिएगा question पुछा जाता आप से, ठीक है, देखिए, parent hydra है यह आपकी एक parent body है, ठीक है, आपको अब दिखाई देगा, क्या देखिए, आपको यह छोटा सा बिल्कुल पिदकुल सा दिखाई दे रहा होगा, है न, दिख रहा है स्टार्ट हो चुका है, नेक्स्ट में जब हम देखते हैं, तो आपको कुछ इस परकार दिखाता है, तो यह क्या होता है, बड़ जो होता है इसके hydra के उपर ये वाला portion ये इसको क्या बोलेंगे हम tentacles बोलेंगे क्या बोलेंगे tentacles ठीक है तो जब fourth हमारी जो stage है hydra की तो ये बढ़ती है तो बढ़ क्या करता है growth मतलब बढ़ जाता है starting में क्या हुआ था? arise हुआ था पहले बना था चोटा उसके बाद उसकी growth होगी next क्या होता है? bud बढ़ जाता है मतलब develop कर जाता है और क्या होता है? mouth उसका move बनना start हो जाता है और tentacles बनने start हो जाते है यह जब बनने स्टार्ट हो जाते है इसका मलब यह है कि यह वो स्टेज है जहां से हाइडरा मतलब जो उसका बड़ होता है वो डिजनरेट कर जाएगा देखिए नेक्स्ट में अब आपको अलग-अलग दिखा रखा है दिखा रखा ना बिल्कुल बड़ क्या डिटेज मतलब क्या हो जाता है जो बड़ होता है यहां से तूट के नया बन जाता है पैरेंट बोड़ी से अलग हो जाता है डिटेज हो जाता है नया हाइडरा बन ज ठीक है, not down कीजिसको अच्छे से याद रखिए, फिर बढ़ेंगे next question की तरफ, चलिए, बढ़ते हैं next question की तरफ, अब हमारा next question हम से पूछता है, देखिए, बहुत easy question है, new individuals develop from birds, birds है न, देखिए, ने वेक्टिक कलियों से विक्सित होती हैं, जस्ट पिछले question में बताया था, पिछले example में बताया था, आपको जो एक diagram दिखाया था, उससे explain किया था, हर बच्चे को question आ जाना चाहिए था, तो बच्चो मेरे को खुशी तब मिलेगी, जब आपको साथ- comment करें, ठीक है, तब मेरे को खुशी मिलेगी, तब मेरे को अच्छा लगेगा कि हाँ, आज बच्चे comment कर रहे हैं, मेरे को बहुत खुशी होती है, जब बच्चे ऐसे मेरे को reply करते हैं, कि मैडम इसका answer ये है, है न, तो बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है बच्चो, तो आप से request इतनी है, कि प्लीज इसको reply किजिए, फटाफट से, देखी, ये question मैंने just करवाया है, अभी एक मिनट अभी नहीं हो, हमने पहले करवाया है, तो प्लीज आप से request है, कि इसको अच्छे से एक बार cover कीजिए, इसको मेरे को question बताईगा, amoeba, paramecium, bacteria और hydra, तो मुझे बताएंगे कि अभी parent body से bird बनता है, जब bird arise start हो जाता है, उसके बाद grow होगा, उसके बाद जब उसके tentacles बन जाते हैं, उसका mouth बन जाता है, वो detach मतलब अलग हो जाता है, तो ये जो process है, वो किसमे होते है, इस process को तो हम बोलेंगे budding, क्या बोलेंगे, budding, तो budding मेरे तो किसमे होती है, जिस्ट अभी आप example करवाया था, आपको hydra, किसमे होती है, hydra में, तो आपको example tips पर होना चाहिए, किसमे होती है, hydra में होती है, हर बच्चे को question आने चाहिए, ठीक है, आपको no down करना था, sorry, ये लीजिए, आप no down कर लीजिए, हंजी, देखिए, अब question दिखा रहे हूँ, ये again वही picture दिखाई जा रही आपको, आपने सोचा कि मैंने तो वही दिखा दी, ये आपकी parent body थी, क्या थी बच्चो, parent body थी, आपको जो hair like, जो structure दिखाई दे रहे हैं, ये क्या थी, हमारे ये tentacles थे, क्या थे, ये जो आपको दिखाई दे रहा है, अब इसमें क्या होगा, बड़ बनना स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद बड़ की growth हो जाती है, उसके बाद क्या होता, mouth बन जाता है, और ये tentacles बन जाती है, उसके बाद ये degenerate, मतलब detach हो जाता है, यहां से तूट जाता है, और नए form में अपने आपको बना लेता है, ये parent body थी और ये new hydra है, ठीक है, example किसका है, ये hydra का, ये क्या है मेरे बच्चो, hydra है, है ना, बहुत अच्छा कोशन है, आगे-ागे हम human reproduction भी करेंगे, sexual flowering plant भी करेंगे, चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ, देखिए, ये तो आपके शायद favorite ना हो question, इसको मैं इसलिए नहीं बो करता है, हम को पता है, क्योंकि काफी, मतलब काफियों का कहना ऐसा है, कि इसमें बच्चे थी औरी नहीं पड़ते हैं, इसलिए गलत कर जाते हैं, है ना, मैंने सुना है, देखा भी हम, हम देखते भी तो है ना, बच्चो, हमारे पास कितने student होते हैं, कितने messages आते हैं, बाय हैं, तो बहुत सारे पच्चे पढ़ने वाले भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है, कि सारे मस्ती करने वाले हों, मस्ती करने वाले भी आते हैं, बट उनका reply नहीं मिलता है, उनको करके चले जाते हैं, मस्ती हम, हमें क्या है, हमें अपने काम से मतलब है, है ना, तो हर बच्चा इस question में गलती करता है, लेकिन आपको नहीं करनी, which of the following statement is incorrect, मतलब क्या कहरा चाहा रहा है ये, कि निमनिक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है, question पढ़ेंगे आपपा, hydra have only a sexual reproduction, just अभी अभी example किया था, क्या होती है मेरे बच्रों, hydra में होती है budding, तो budding जो होता है, किसका मादम है, ये asexual reproduction होता है, क्या होता है, asexual reproduction होता है, Asexual reproduction है ना क्या होता है Asexual reproduction देखिए Asexual reproduction होता है तो हमें अपना answer यहीं पर मिल चुका है लेकिन हम फिर भी statement को पढ़ेंगे most frog मतलब जादातर यह नहीं बूला देखिए बाईलो जी में क्या बूला जाता है आपको all all में तो क्या जाते है सभी है ना उसमें तो सभी आ जाते है लेकिन most होता है वो आपको बोला जाता है कि जादा तर इसका मिलब यह नहीं है कि हमने सारे ले लिए इसका मिलब यह है कि 10 लोगों में से आपको बोल रखा 10 अब 10 लोग है हम उनके गंती करेंगे, हम उनको बोल देंगे all, बोल देंगे यह सभी, लेकिन हम उन में से कुछ बंदे छाट रहे होंगे, तो हम क्या पहलेंगे most of, मतलब उसमें से हमने कुछ 7-8 को छाट लिया, है ना, just example के लिए बता रहे हूं आपको यह, ऐसा कोई trick नहीं है, यह, लेक और फिर जानवर होती है, मतलब सबसे, इसमें क्या बोला, जादात्तर, सभी का नहीं बोला इसने, यह बात यहां रखनी है, इसका मतलब यह answer सही है, budding is possible in Hydra, बिलकुल सही बात है, बच्चो, budding किसमें होती है, Hydra में ही होती है, possible होती है, लेकिन उपर वाले में क्या दे है रखा है, Hydra has only a sexual production, तो देखिए, दो question, दो answer है, दोनों में confused होगे, confused क्यों होगे हम, क्योंकि हमने question कर रखा है, कि Hydra में क्यों होती है, budding होती है, तो answer कौन सा होगा, C वाला सा ही होगा, next है, internal fertilization takes place in hans, मतलब मुर्गी, ठीक मुर्गियों में anthric initiation होता है, यह सब को पता है, कि internal fertilization होती है, जब हम organisms, sorry, organisms का बढ़ भी पढ़ रहे हैं, जब हम humans का पढ़ेंगे, तो उसमें आपको और भी example करवाए जाएंगे, ठीक है, कुछ example होते हैं, बिल्कुल common sense की, ठीक है, आप यह याद रख सकते हैं, तो इसमें हमें अपना answer बच्चों में चुका है, Hydra, Hydra में क्या होता है, sexual production नहीं होता, इसमें होता है budding, यानि a-sexual production, फटा-फट से no down करेंगे, फिर बढ़ेंगे next question की तरफ, चलिए बढ़ते हैं, next question की तरफ, तो अब हमारा next question कहता है, अब picture दिखाने के I think कोई जरूरत नहीं थी उसमें, क्योंकि मैंने पूरा पहले already बता दिया था, ठीक है, तो देखिए, binary fission as mode of binary fission जो होता है, वो एक क्या है, binary wikhandan एक विदा है, मतलब क्या है, किस में होता है, क्या है, ये micro propagation, asexual production, micro propagation, sexual production, तो sexual production का तो मैंने आपको just कहे दिया, कि हम human reproduction में पढ़ेंगे, इसको बहुत अच्छे से details है, ठीक है, micro propagation और micro propagation, micro औ macro, ठीक है, इन दोनों को पढ़ेंगे, sexual reproduction in flowering plant, ठीक है, just हम किसको पढ़ रहे है, asexual reproduction को, तो budding किस में होगी, किसका example है, ये आपका, sorry, asexual reproduction का example है, किसका है, asexual का, ऐसे करके आपको question नयाद रखने है, ठीक है, फटा फट से no down करें, चलिए बढ़नते हैं, next question कितरो, देखिए, अब आपको दिखाई दे रहा है, वही example है, amoeba है, parent body है, इसमें, अपने आपकी क्या करेगा, cell बढ़ा लेगा, cytoplasm बढ़ जाएगा, nucleus का size बढ़ जाएगा, उसके बाद क्या होगा, धीरे-धीरे, ये देखिए, cell बढ़ गी, अपने आपको क्या कर रहा है, अलग करने की कोशिश कर रहा है, और next आके ये अपने आपको अलग कर लेता है, ये क्या बन जाती है, daughter cells बन जाती है, क्या है, ये daughter cells, है ना, ऐसे ही आपको example दिया, parent body, इसके अंदर आपको ये nucleus दिखाई दे रहा है, उसके बाद ये क्या हो जाता, outgrowth start हो जाती है, इसमें, या आपको budding का example दिख रहा है, ठीक है, ये भी budding है, ठीक है, budding यानी budण बन रहा है, इसमें ठीक है, इनको बोलते क्या है, इनको, इसको bud बोलते है, ठीक है, outgrowth होती है, ये, जो amoeba में absent होती है, ठीक है, धिरे-धिरे करके ये अलग से बन करें फिर बढ़ेंगे next question की तरफ जल्दी करो बच्चो slow नहीं हो ना आपको comment करते रहो साथ-साथ देखिए ठीक है चलिए बढ़ते है next question की तरफ तो हमारे next question हमसे पूछता है क्या पूछता है बच्चो हमसे हमारे next question पूछता है, which of the following is not a process of a-sexual production, मतलब निवनिक्त में से कौन सा ailingic परजनन परकिरिया नहीं है, तो देखिए wedding, wedding भी just किया था, ये किसका भाग है a-sexual production का भाग है, a-sexual production है, क्या है बच्चो a-sexual production है ठीक है, और ये किसमें होता है, इसका example है नेक्स्ट क्या है, संगैमी एक मिनट देखिए, नेक्स्ट था, संगैमी gemilation और fragmentation ये सब भी किसके भाग है, a-sexual production के भाग है ये भी क्या है, a-sexual production के भाग है, तो मतलब answer क्या होगा, संगैमी, देखिए संगैमी किसका भाग है, सेक्सोल production का इसको हम सेक्सोल production को हम संगैमी भी बोल देते हैं क्या बोल देते हैं, संगैमी, संगैमी में इसमें क्या होगा, मेल और फीमेल, फीमेल क्या बनाएगी, ओवम क्या बनाएगी बच्चो हर बच्चे को confirm हो गया होगा ये doubt भी clear हो चुका होगा है ना सभी बच्चे कमेंट करेंगे जल्दी से जल्दी मिरको बताएंगे कितना समझ में आ रहा है session अच्छा लग रहा है तो please share करेंगे जल्दी से फटा फट से इसको no down करेंगे फिर बढ़ेंगे next question की तरफ चलिए बढ़ते है next question की तरफ देखिए तो next question क्या कहता है देखिए हमारे next question कहता a clone is a group of individuals obtain thought clone क्या होता है बच्चो clone क्या होता है यह a sexual reproduction में होता है मतलब क्या है कि जैसे amoeba था यह ठीक है amoeba था इसने क्या बना ली थी दो daughter cell बना रही थी तो क्या था एक से तूटके दो बना है तो इसमें क्या था morphologically मतलब यह दिखने में भी तो same ही लग रहे है न एसा मत सोचना कि यह बड़ा है तो यह चोटे चोटे दिखरे ऐसा कभी नहीं होता ठीक है सेम ही हों गई यह देखिए आपको यह दिख रहा है कि amoeba दो प्रोटर सेल बना रहा है तो इसमें क्या है यह दिखने में भी सेम है जैनेटिकली भी सेम है मतलब इनके जीन्स सब कुछ इनका इनके अदर जो साइटो प्लाजम है वह सेम इन में है इसमें न्यूकलियस वह इन में है तो मतलब क्या है जो मतलब क्या होता है एसेक्सुल प त्यार्चेतलर सक्षाइट है आधि एसा तो नहीं ना को मेरें में वेटिर मेरें नां देख कि को क्षी करेक्टर सेम यह वेट आखंट में दिफिरंट तो क्लोन क्लोन विए होता है वहलेंगा जो दिखने में भी सेम्ध और genetically भी यानि क्या होगा ये ये genetically similar हो और morphologically मतलब दिखने में ये similar देखिए question है na clone का पुछा जाता है 2 से 3 question मतलब different different types के पुछा जाते हैं लेकिन answer नहीं में से बच्चों ठीक है तो आप से पूछा गया है कि कि किस माध्यम से प्राप्त किया जाता है तो clone इन में क्या है asexual production है यानि amoeba में asexual production था binary fusion था तब ये similar दिख रहे हैं मतलब ये क्या clone है एक दूसरे के similar है तो हम तो नहीं है humans तो नहीं है ना similar तो क्या होगा ये hybridization जिसे genetics में पढ़ेंगे micro propagation cross pollination self pollination ये तो बच्चों पॉलिनेशन की भाग हो गए ये तो flowers में आ गए तो अब आप मेरे को सभी बता देंगे कि example किसके होगे ये ये तो pollination ये तो sexual production हो गया एक टाइप से पॉलिनेशन का ये plants में होगा मतलब flowers में होगा ये तो तो answer क्या होगा हर बच्चा बता सकता है जल्दी बताएंगे comment करेंगे फटावट से किस किस बच्चे को पता है देखिए hybridization ये अलगी परकार होता है अलगी चीज होती है इसको पढ़ेंगे हम genetics में किसमें पढ़ेंगे genetics में लेकिन cross pollination self pollination क्या होता है ये flowers के हंदर होता है बच्चो एक परकार का sexual production है तो हमसे पूछा क्या गया है clone clone में क्या होता है ये sexual production होगा तो हमारा answer क्या होगा micro propagation क्या होगा micro propagation ठीक है फटाफट से बच्चे no down करेंगे फिर बढ़ेंगे next question की तरफ चलिए बढ़ते है next question की तरफ I think सभी साथ साथ note कर रहे होंगे ठीक है देखिए binary fusion आपको दिखा देती हूं मैं अभी अभी मैंने example लिया था ये क्या है amoeba है क्या है बच्चो amoeba है ठीक है amoeba क्या कर रहा है साइटो प्लाजम को बढ़ा लिया इसने नुकलियस को बढ़ा लिया और ने डॉटर सेल बना दिये दो बना दिये ना ये क्या है डॉटर सेल से ये कि कि लोट्ट army हैना तो देखिए अब अमीबा क्या कर रहा है डाटर बना रहा है लेकिन इसमें क्या आपको कहीं बकाई दिखाई दे रहे हैं बड् необходимо नहीं हो रहे हैं वी ठीक है एक से दो बन रही है वी इसमें से बड्डieval Myo ये था अब अपने आपको यह अलग-अलग दिखा रहा है तो इसकी 2 मतलब ृमिभा और कहीं दिख रहा है नहीं इसने अपने आपको embedded कोला था इसकी नहीं सैल्स बन की है ना इसी प्रकार को आपको यह याद रखना है क्लोंस यही था कि morphologically genetically similar होने चाहिए और वो किसमें होगा Asexual production में होगा ठीक है फटाफट से बच्चे सासा screenshot ले ले इनका देखिए अब आपसे ये question काफी बार पुछ जाती है Asexual के अंदर 2018 में पूछा गया है बच्चो देखिए हर बच्चा कर लेता है कैसे करता है एक दो question को सही कर लेगा और क्या होगा बाकी गलत ऐसे ही होता है क्योंकि मतलब देखिए अब आपको इसमें से तीन option दे रखें तीन में से आपको कोई दो ही याद है तो भी आपका का एक याद है तो एक तो काफी का हद तक similar मिलता देखिए इसमें एक का 2 दे रखा है इसमें भी टू दे रखा है तो बता दो कि कौन सांसर होगा नहीं पता है ना तो ऐसे से कुछी ओष्ण होते है ना तो कोसिस करो आपको लुपस यह कोसिस करो कि आपको आते तो सारे ही हो अगर बाई चांस एक दो नहीं आते पांच पूछ रखे कम से कम आपको चाहर आने चाहिए तब आपका अंसर सही होगा देखिए अब अमीबा इसमें क्या दिया गया है इसमें हमें कॉलम दो दे रखे हैं मैच करने और गनिजम्स के नाम दे रखे हैं और फीचर्स दे रखे फीजन के बाई बाई अभी ये रुपरडक्षण करते हैं एसieux तो इनमें किस प्रकार की होती है तो देखिए अमीबा अमीबा में दे रखा इसमें मैंनी डोटर सेल बाई मल्टीปल फीजन तो क्या ऐसा होता है बच्चों फीजन टेक्ष पलेज इन डाफिनीट फीजन कैं टेक प्लेस इन प्लेन तो मिरे को बता देंगे किस किस बच्चे को इमानदारी से बताएंगे किस किस को आंजोर आता है नेक्स्ट है लेशमानिया लेशमानिया तो बताएंगे many daughter cell by multiple fission या फिर takes fission takes place in a definite orientation next time plasmodium अच्छा plasmodium से मेरे को एक और चीज़ याद आगी plasmodium क्या कोज करता है यह proto जो है कहना सबको पता है proto जो है क्या करता है क्या कोज करता है क्या करता है यह malaria कोज करता है हमने human disease इस वाले में पड़ा था यह ऐसे से जो एक रिलेट बाते होती है याद रखा करो plasmodium क्या करता है malaria कोज करता है किस-किस को आंसर पता है देखिए तो अभी जेस्ट क्या था amoeba amoeba में क्या होगा many daughter cell तो नहीं इस प्रकार तो देखिए अब इसमें एक प्रकार से दिखाई दे रहा था ठीक है इस प्रकार से चाहे इसको इस प्रकार तो दो लो इस प्रकार तोड़ लो कहीं से भी तोड़ लो आने daughter cell ही है है ना तो जुरूरी तो नहीं है ना कि इसमें क्या होती है irregular होती है irregular fusion क्या होती है irregular fusion मतलब कहीं से भी कर लो तब बन जाएंगा तो इसका अंसर क्या होगा एका आएगा थ्री तो मतलब एका किस में दे रखा है थ्री डी में दे रखा है एका थ्री fusion can takes place in any plane ठीक है फिर है लेश्मानिया अब लेश्मानिया का तो आई थिंक सही है है ना लेश्मानिया में क्या होगा fusion takes plane a definite shape जैसे अब यह example यह लगा लो लेश्मानिया आपका ऐसे बोल रही हूं है नहीं ऐसे बोल रही हूं यह यह आपका जैसे एक लेश्मानिया ठीक है तो यह लेश्मानिया में इसमें क्या होगा बच्चो इसमें यह होगा आप इसके भी तरिक्के से कर लो, any plane से हो रहा था, लेकिन इसमें सिर्फ single से होगा, है ना, देखिए, इसमें single से होगा, तो इसका तो यही ठीक है, sorry, इसका तो यही ठीक है, और next क्या है, plasmodium, plasmodium क्या होता, many daughter sell by multiple fission, multiple fission भी बनता है, यह आपको अच्छे से पता होना चाहिए, क्यो है, plasmodium का, तो हर बच्चा वहां से cover कर सकता है, जिसने भी, मतलब जिसका backlog रहता है, जिसने classes attend नहीं करी, वो करके देखें, फिर नाग समच में आए, तो मेरे को कमेंट करें, तो answer क्या होगा हमारा, D, ठीक है, but after से no down करें, साथ साथ, बढ़ेंगे next question की तरफ, अब हमारा next question है, देखें, next question कहता है, वी चोदा following does not, not, not part A, vegetative propagation, तो vegetative propagation, प्लांट में होगा, यह तो आप सब जानते हो, यह asexual production होता है, जो प्लांट में होगा, तो root, stem, leaf, flower, तो आप, मेरे को यह बता सकते हो, कि क्या plant भी sexual production करते हैं, या फिर asexual करते हैं, बताएंगे, किस-किस बच्चों को पता, इमादर से बताएंगे, बच्चों मेरे को जल्दी करें, देखें, मैंने बच्चों आपको बताया था, कि asexual जो reproduction होता है, वो किस से होगा, vegetative propagation, इसमें किसमें होगा, प्लांट में, है ना, प्लांट में, तो देखें, प्लांट के, यह flower, leave, तो देखें बच्चों, जो यह तीनो भाग है ना, यह तो asexual में मिलेंगे आपको, help करेंगे asexual reproduction, asexual हो क्या single parent ही तो होता है, sexual में दो parent होते हैं, तो flowers, तो flowers में क्या होगा, इसमें क्या होगा, male part भी मिलेगा आपको और female part भी मिलेगा, है ना, androsium, gynosium, आपके flower के ज vegetative propagation है ना, किसमें नहीं होगा, तो यानी, sexual reproduction किसमें होगा, इसका answer क्या होगा, अब तो इचली बता सकते, मैंने बताई दी answer तो flower, flower में क्या होगा, sexual reproduction होगा, vegetative propagation होगा, वो किसमें होता है, asexual में होता है, वलब उपर तीनों वालों में होगा, ठीक है, फटावट से note सक्रीन शॉट ले ले लिए हैनका वेजिटे ट्यव प्रोपागेशन वैजिटे 2 प्रोपागेशन ओन्यन इस में किया दिख रही माद बुढ़ प्र ठीक है आनियन में आपके एक्जेम्पल है यह बलप का एक्जेम्पल है थीक है इनको यादि रखके यह डेख़ा है ये बल्ब का एक्जंपल है ये आपका जो दिखा रखा है और ये नेक्स्ट आपको दिखा रखा है ये आपका पटैटो का एकजंपल है अच्छा मेरे को बता देंगे आज सबको पता है जब भी आप सबजे उगाते हो आलो उगाते हो खास करकी ओके सबजे बनाते हो तो सबजे बनाते टाइम पर क्या करते हो उसमें जो कोई फ्रेश आलो जो आपको दिखते हैं खराब हो रखा हुआ अलग बात है जो आपको फ्रेश दिखते हैं तो उसके उपर जैसे यह आलो है आपका ठीक इसमें क्या दिख रहा है आपको यह इस प्रकार की आपको इसमें ग्रीन-ग्रीन कलर की कुछ मिलेगा उनको क्या बोलेंगे आइस क्या बोलेंगे आई यह क्या है आई है पर अलू की आख है ना यह क्या है आख तो इससे क्या होगा अगर आपको उसको अच्छे से सिक्वेंस तो क्या बनेगा निऊ पटैटो बन जाएगा मतलब आलर्ण से उगाओं तो नु पटैटो बन जाएगा हैना तो खेती करने से छेती जब लोग करते है तो बहुत अच्छे से सीक्वेंस हपनाते हैं तब ही ओता है हना एक्जम्पल है याद रखे स्क्रीन्शोट लेते रहे साथ साथ फिर बढ़ेंगे नेक्ष्ट कोश्चन की तरफ चली बढ़ते हैं नेक्ष्ट कोश्चन की तरफ अब हमारा देखिए ट्यूबर पटैटो यह सारे एक्जम्पल है बच्चो रनर मदलब मैंड आपने पोदीना देखा होगा पोदीना हम उगाते हैं कैसे करते हैं उपर से उसके काट के अलग से उगा देते हैं धनिया भी ऐस तो देखिए इसमें कुछ जादा एडवांस नहीं है जो आप लोग सोच रहे हो मेरे को समझ नहीं आएगा मैं पढ़ नहीं पाऊंगा ऐसा नहीं है बच्चो देखिए आप अगर करोगे ना तो आपको समझ में आएगा मतलब आप खुद के आपके आस-पास के जो कुशन देखते हो ना अगर छोटे-छोटे चीजों को हम नौटेस करने लग जाए ना तो हमारे 100% मतलब 100 नी 50% कोशन सही हो जाते हैं वहां से क्योंकि आप ये चीज़े घरों में भी करते हो वही आपको बताई जा रही है बस कुछ नया थोड़ी है के लिए बढ़ते हैं प्रडक्षिन है इनमें से तो फ्रेग्मेंटेशन फ्रेग्मेंटेशन चा evolved एसेξ्वल है अएसक्स बड़िंग फिज़न ये भी ऐसेक्स बल्ल है तो आपका बसता क्या हार्माफ्वरी दिसम्टेशन कैसमेरे 2 लें गे मेल उर फिमेल जुल ऑर फिमेल करते हैं तो इसका अंसुर क्या होगा भी थीक है क्या अंसूर होगा भी थीक है नोड़ नोडन करें fast साथ साथ चलि बढ़ते है नेक्स्स कोसजिन के तरफ झालिए बर्टे है निक्स्स कोशिन के तरफ अब देखिए ओपो मिकसस देख شुँआ अबको अलग सा नाम दिख रहागा देखिए बच्चो Apple Mixes Apple का मतलब है Away From Away From मतलब दूर अलग सबसे अलग तो जब Asexual Production होती है तो वो यू नी मतलब एक में होती है सिंगल पैरेंट होता है उसके पास तो ये Asexual Production का ही नाम होता है Apple Mixes किसका नाम होता है Asexual Production का ही Another Name होता है बच्चो ठीक है Apple Mixes मतलब की Asexual Production का ही नाम होता है लग से Plant means Develop a Plant देखिए Apple Mixes एक सयंत्र है इसमें मतलब है कि एक पोदे का विकास तो किसमें होगा From Root Cutting Without Fusion of Gamets From Fusion of Gamets From Cutting of Stem तो बच्चो देखिए यह आपको जो दे रखा है Apple Mixes मतलब Asexual Production किसमें होगा इसके अंदर गैमिट्स नहीं बनेंगे Fertilization भी नहीं होगा एक स्गेंट हाजी तो लो दस मिनट पस पांच मिनट ओलेंगे अच्छ पस पांच मिनट तो Apple Mixes का Asexual Production का ही Another Name क्या है Apple Mixes है Apple Mixes बच्चो नाम है तो इसमें क्या होगा Single होगा क्या होगा Parent होगा तो इसमें क्या होगा Without Fusion of Gamit मतलब Gamit का Fusion इसमें नहीं होगा Answer बस आपको याद रखने वाले इसमें समझने वाला कुछ भी नहीं है Without Fusion of Gamit Apple Mixes का मतलब क्या है इसमें कि ये Asexual Production का ही नाम है तो Asexual Production है तो इसमें Gamit नहीं बनेंगे Fertilization नहीं होगा ठीक है इसके अंदर Male और Female भी नहीं होता है Single Parent होता है ठीक है Without Fusion of Gamit चलिए बढ़ देखिए अब आप इसन पिच्चर को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं ध्यान से पढ़ सकते हैं और बच्चे को समझ में आ रही होगी ठीक है कोई भी Plant हम बनाते हैं उगाते हैं तो इसकी जो Stem है इसको काट लिया जाता है अलग पोदे में उगा दिया तो इसमें जब होता है क्या कौन से इसमें पूछा गया किसमें होता है बनाना, मैंगो, कॉटन तो क्या बच्चो खेती करते हो कपास उगाते हो तो क्या करते हो जब इतनी उग जाते है तो क्या उनको काट काट के दूसरी भी जगा दे तो ऐसा नहीं गुता ना ऐसा बनाना में होता ना मैंगो में होता किसमें होता है रोस गुलाब में होता है गुलाब का पोदा है कोई भी स्टैम का टिंकरी नेक्स्ट में उगा दो उग जाएगा बट केर करनी पड़ती है इसकी ऐसे नहीं गुता तो answer क्या होगा, rose बिल्कुल easy से answer है, देखिए आपको ये एक पोदा दिख रहा है इसमें ये stem दिख रही है अलग-अलग में उगार रखा है अच्छे से visible हो रहा होगा, I think बड़ा भी कर देती हूं, ये देखिए है न, इसी प्रकार से होगा तो ये example है, rose का बस आपको ये example याद करवाने मेरको और कुछ नहीं इसमें, देखिए इस परकार, ये आपको पुदीनी का example दे रखा है, चली बढ़ते next question की तरफ अब हमसे पुछा गया है कि vegetative production is layering is found, jasmine, mango rose and all of these तो जो vegetative reproduction होती है प्लांट में होगी, आप सबको पता है layers cut कर दी जाती है, मतलब उनकी layer cut के कर दी जाती है जैसे ये देखिए ये आपको एक plant दिख रहा है mother cell है, ये ठीक है इसकी क्या है, इसकी ये जो stem है ये जड़े है, ये जमीन में धस जाएंगी इस प्रकार से, और इनको फिर हम मिट्टी में किसी चीज से मतलब यहाँ पे इसको attach कर देंगे नीचे जमीन में उगा देंगे, मतलब इसको नीचे कर देंगे जमीन में, ठीक है, तो इससे क्या होगा अगर इस प्रकार रखी है, तो धीरे-धीरे क्या होगा, ग्राउंड से मतलब नया पोधा बनना स्टार्ट हो जाएगा तो इसको क्या बोलेंगे, लेरिंग इसको क्या बोलेंगे, लेरिंग तो बच्चों, यह किस में होता है जैस्मिन प्लांट में होता है, बस आपको यह इतना कोशन याद रखना है कि vegetative reproduction layering से करते हैं तो यह jasmine plant में होगा ठीक है देखिए अब आपको एक और picture दिखाती हूं मैं इसकी देखिए इस परकार यह पोधा दिख रहा है आपको आपको पोधा दिख रहा है यह इसकी कोई भी stem है जमीन में चली गई इसको हमने किसी help मतलब किसी चीज के help लेके नीचे कर दिया तो धीरे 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 यह नया पोधा बनना स्टार्ट हो जाता है यह क्या मादेम होगा लियरिंग का मादेम होगा jasmine plant में होता है ठीक है बढ़ते हैं next question की तरफ अब हमारा next question है देखिए paramecium is paramecium reproduce by paramecium द्वारा मतलब पुनहरुपादित होता है asexual, sexual, both A and B तो paramecium किसका example है asexual का example है आप सबको पता होगा यह ठीक है फटाफट पढ़ते हैं next question की तरफ यह आपको paramecium की picture दिख रहे है इसमें क्या दिखा रहे हैं आपको food vacuol दिखा रहे हैं इसमें cytoplasm होता है micronucleus होता है, nucleus होता है यह आपको जो hair like structure दिख रही है इनको बोलते हैं cilia ठीक है क्या बोलते हैं cilia अब है हमारा next question अब हर बच्चे को पता होना चाहिए कि देखे during binary fusion and multiple fusion the cell division कोई भी cell जब टूट के नहीं दो cell बनाती है जब वो टूटती है तो उस टूटने की जो प्रकिरिया होती है उसको क्या बोलते है mitosis, meiosis, amitosis या cytokinosus तो उसको बोलते है mitosis क्या बोलते हैं amoeba में कौन सी होगी बच्चो, mitosis होगी किसका example है ये amoeba का किसका example है बच्चो amoeba का example है और ये किस में होता है? एसेक्सोर प्रडॉक्शन में होता है और क्या है? और ये बाइनरी फीजन है या है बचो? बाइनरी फीजन है राइट? I think सब के डाउट, सब कुछ कलियर हो चुगा होगा आज का बचो बहुत इंपोर्टेंट अच्छा सेशन था आज का हमारा तो इसी के साथ हमारा सेशन आज का समापत होता है मिलते हैं नेक्स लेक्चर में ने टोपिक के साथ आज जो आपका रिप्रडॉक्शन इन अर्गैनिसम है वो कबर हो चुका है ठीक है मेरे अकॉड़िंग कबर हो चुका है कुछ कोशन रहेंगे वो नेक्स में पढ़ लेंगे ऐसा नेक रिप्रडॉक्शन खतम हो गया नहीं रिप्रडॉक्शन तो बहुत बढ़ा है फ्लावर्स में भी पढ़ा है फुमन्स में भी पढ़ा है बहुत सारा पड़ा है लेकिन इसके कोश्चन मोस्टली कवर हो चुके हैं एक दो जो कितने कोश्चन रहते हैं नेक्स लेक्चर में कवर करवा दूँगी तब तक के लिए पड़ते हैं All the best मिलते हैं नेक्स लेक्चर में